Success with Suman में आपका स्वागत है। EVS के महत्वपूर्ण क्वेश्चन के साथ मैं आपका दोस्त सुरेश कुमार सुमन। आज का पहला क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में आप बच्चों को चिड़ियाघर ले जाने की योजना बनाते हैं। आप बच्चों को निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि करने की अनुमति नहीं देंगे? पहला ऑप्शन, चिड़ियाघर के जानवरों के लिए बहुत सारी खाने की सामग्री ले जाना। दूसरा, चिड़ियाघर के विभिन्न जानवरों, जानवर कौन से भोजन खाते हैं यह पता लगाना। तीसरा, चिड़ियाघर में जिन जानवरों को वे देखेंगे उनकी फ़ोटो एकत्रित करना। और चौथा, चिड़ियाघर में उन्होंने जो देखा उसका चित्र बनाने के लिए उनकी ड्राइंग की कॉपी को साथ ले जाना। चूँकि इस क्वेश्चन में ना है नहीं अनुमति देना है आपको, तो इसका सही आंसर होगा चिड़ियाघर के जानवरों के लिए बहुत सारी खाने की सामग्री ले जाना। दूसरा क्वेश्चन, बीज अंकुरण की अवधारणा को इस तरह सबसे बेहतर तरीके से पढ़ाया जा सकता है। एज ए टीचर आप बीज अंकुरण को बच्चों के बीच किस तरह से पढ़ाएंगे जिससे बेहतर तरीके से बच्चा उसे सीख पाएगा। पहला ऑप्शन, बीज बोने, अंकुरण के विभिन्न चरणों का अवलोकन करने और उनका चित्र बनाने की गतिविधि को बच्चों को निष्पादित करने के लिए कहना। दूसरा, अंकुरित बीजों की फोटो दिखाना। तीसरा, कक्षा में अंकुरित बीजों को दिखाना और अंकुरण की प्रक्रिया को स्पष्ट करना। नेक्स्ट, बोर्ड पर चित्र बनाने, बनाते हुए अंकुरण के लिए चरणों को प्रदर्शित करना। इसमें सबसे महत्वपूर्ण आंसर है बीज बोने, अंकुरण के विभिन्न चरणों का अवलोकन करने और उनका चित्र बनाने की गतिविधि को बच्चों को निष्पादित करने के लिए कहना। मेरे प्यारे मित्रों, तो इस तरह से 62 का आंसर 1 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीरा और दिव्या छोटी लड़कियां हैं। मीरा समोसे, कटलेट और डबल रोटी खाना पसंद करती है, जबकि दिव्या ऐसा भोजन पसंद करना भोजन पसंद करती है जिसमें लौह तत्व की कमी है। मीरा और दिव्या को निम्नलिखित बीमारियों में से क्रमशः कौन सी बीमारी होगी? क्रमशः कौन सी बीमारी होगी? इसके लिए पहले हम ऑप्शन को देखते हैं। <clears throat> जब भी जंक फ़ूड की बात आएगी तो मोटापा, निश्चित रूप से मोटापा की समस्या आ सकती है। पहले हम ऑप्शन को देखते हैं। मोटापा और स्कर्वी। मोटापा मोटापा तो ठीक है, लेकिन स्कर्वी तो विटामिन सी की कमी से होती है। स्कर्वी और एनीमिया, हाँ एनीमिया एनीमिया लौह तत्व की कमी से होता है, लेकिन जंक फ़ूड की कमी से स्कर्वी रोग नहीं होता है। एनीमिया और रतौंधी, एनीमिया तो ठीक है लेकिन रतौंधी नहीं। मोटापा और एनीमिया, मोटापा और एनीमिया उनको हो सकता है, इसलिए इसका आंसर निश्चित रूप से फोर्थ होगा। Now next question, question number sixty four पे चलते हैं। बच्चों के को विभिन्न प्रकार के ईंधनों से परिचित कराने के लिए शिक्षक हमें ईंधन के बारे में बच्चों को बताना है। पहला, कक्षा में कुछ ईंधनों के नमूने दिखा सकते हैं। एक लघु फिल्म दिखाने के साथ खाना पकाने के लिए इस्तेमाल होने वाले संभावित ईंधन के प्रकारों पर बच्चों के साथ चर्चा कर सकते हैं। चार्ट में ईंधनों के चित्र प्रदर्शित कर सकता है। बच्चों से विभिन्न प्रकार के ईंधनों की सूची बनाने के लिए कह सकता है। इसमें जो सबसे सटीक और करेक्ट आंसर है वो है कि एक लघु फिल्म दिखाने के साथ खाना पकाने के लिए इस्तेमाल होने वाला संभावित ईंधन के प्रकारों पर बच्चों के साथ चर्चा कर सकता है। अर्थात हम कक्षा में ईंधन के नमूने को नहीं ले जा सकते हैं, चार्ट में ईंधन के चित्र प्रदर्शित कर सकते हैं, लेकिन अगर बच्चों को लघु फिल्म दिखाएँगे तो वो देखेंगे भी, सुनेंगे भी और उससे ज़्यादा सीखेंगे। इस तरह से क्वेश्चन नंबर 64 का आंसर नंबर टू सही जवाब होगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 65, मानचित्र पढ़ने के लिए आवश्यक कौशल में शामिल है। जैसे कि हम बच्चों को मानचित्र के बारे में बताते हैं तो उनको सिखाने के लिए कौन से कौशल सबसे अत्यधिक कारगर होगा, तो हम ऑप्शन को देखते हैं। पहला ऑप्शन है अभिव्यक्तात्मक योजनाओं को बाहर निकालने के लिए विलक्षण संप्रेषण कौशल।
फिर से क्वेश्चन को देखते हैं। मानचित्र पढ़ने के लिए आवश्यक कौशल में शामिल है अभिव्यक्तात्मक योग्यताओं को बाहर निकालने के लिए विलक्षण संप्रेषण कौशल। दूसरा, स्थान, दूरी और दिशाओं को सापेक्ष स्थिति को समझाने की योग्यता। ड्राइंग और पेंटिंग में विलक्षण कुशलता। और चौथा, ग्लोब परिस्थिति दर्शाने के लिए स्केच और गणनाओं का उपयोग करने की योग्यता। तो हम जब भी मानचित्र की बात करते हैं तो मानचित्र में स्थान, दूरी और दिशाओं की सापेक्ष स्थिति को समझने की योग्यता को समझते हैं और ये आंसर सबसे अधिक सटीक है, इसलिए 65 का आंसर नंबर टू होगा। Now next question next question पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में बच्चों के व्यक्तिगत अनुभव को महत्व देना शिक्षक को लाभ पहुंचाता है। आजकल चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन का बहुत ही महत्व है। बच्चों के अनुसार शिक्षण प्रणाली को अपनाया जा रहा है। उसी पे इस क्वेश्चन को देखते हैं, उसी पे आधारित यह क्वेश्चन भी है। पहला ऑप्शन, विषय को बच्चों के अनुभव संसार से जोड़ने और विमर्श व सीखने को बढ़ावा देने में, उसकी ऊर्जा बचाने में, क्योंकि बच्चे बातचीत करना पसंद करते हैं, बच्चों के विशिष्ट अनुभवों को जानने में, बच्चों की भाषा और संप्रेषण कुशलताओं को सुधारने और परिमार्जित करने में। <clears throat> दोस्तों, इसमें विषय को बच्चों के अनुभव संसार से जोड़ने और विमर्श और सीखने को बढ़ावा देना, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में बच्चों के व्यक्तिगत अनुभव को महत्व देना शिक्षक को लाभ पहुंचाता है के लिए अत्यधिक सटीक आंसर है। दूसरा ऑप्शन है उसकी ऊर्जा बचाने। बच्चों के पास बहुत ऊर्जा होता है, बच्चों के पास ऊर्जा की कमी नहीं होती है, इसलिए हमें ऊर्जा बचाने वाली बात पे ध्यान नहीं देना चाहिए। बच्चों के विशिष्ट अनुभवों को जानने में नहीं, बच्चों के विशिष्ट अनुभव को जानने में हमें लाभ नहीं पहुँचता है। और चौथा है बच्चों की भाषा और संप्रेषण। भाषा और संप्रेषण का संबंध यहाँ पे पर्यावरण से नहीं, चूँकि वो भाषा शिक्षण में आता है, इसलिए आंसर पहला सबसे सही जवाब होगा। Now question number sixty seven, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव का आंसर होगा वन। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन की ओर। यह देखा गया है कि पाचन क्रिया बाहर की अपेक्षा आमाशय के अंदर अधिक तेजी से होती है, क्योंकि पहला, पाचक रस जब आमाशय के बाहर रखते हैं तो निष्क्रिय हो जाते हैं। आमाशय के अंदर भोजन का मंथन होता रहता है, जिससे उसकी सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है और एंजाइम की क्रिया तेज हो जाती है। हाँ, ये बात सही है, बिल्कुल सही है। अगला पढ़ते हैं। पाचक रस आमाशय के अंदर अम्लीय होते हैं जबकि बाहर वे क्षारीय होते हैं। ऐसा नहीं होता। आमाशय के अंदर भोजन की उपस्थिति में पाचक रस का उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है। नहीं, ऐसा नहीं होता है। तो इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन का सबसे सटीक जवाब है कि आमाशय के अंदर भोजन का मंथन होता रहता है, जिससे उसकी सतह अपनी, जिसकी उसकी सतह एक सेकेंड का क्षेत्रफल बढ़ जाता है और एंजाइम की क्रिया तेज हो जाती है, इसलिए इसका आंसर सेकंड होगा। Now question number sixty eight पे आते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन को निम्नलिखित कथनों में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य नहीं है? प्राथमिक स्तर पे पढ़ाने का उद्देश्य नहीं है, नहीं पे हमें ध्यान देना है, नहीं है, नहीं वाले में हम हाँ का आंसर नहीं देंगे, इसमें निगेटिव वाले ऑप्शन को हमें ढूंढना है। तो बच्चों पर आकलन के लिए शब्दावली और परिभाषा का बोझ डालना। कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो कि क्वेश्चन को नकारात्मक बना देते हैं। बोझ बोझ डालना यहाँ पे ये ऑप्शन बता रहा है कि ये नहीं होना चाहिए। फिर भी हम आगे के ऑप्शन को भी देखते हैं। जीवन और पर्यावरण से सरोकार रखने वाले मूल्यों को आत्मसात करना, ये बिल्कुल सही है।
प्राकृतिक और सामाजिक वातावरण के बारे में उत्सुकता जग, जगाना बिल्कुल सही है। बच्चों को खोजने की क्रियाओं में लगाना तथा व्यवहारिक क्रियाएँ करवाना जो संज्ञानात्मक और मनस्चालक मनस्चालक कौशलों के विकास में सहायक होती हैं। ऑप्शन दो, तीन और चार सही है, लेकिन हमें चूँकि इसमें उद्देश्य नहीं है उसको ढूंढना है तो इसका ऑप्शन नंबर वन सही आंसर होगा, क्योंकि बच्चों पे हम बोझ डालने का नहीं सोच सकते हैं, बोझ डालना नकारात्मकता की ओर जाता है। अतः क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट का सही आंसर वन होगा। Now question number sixty two, sixty nine, sixty nine भैंस इस अक्सर इस क्वेश्चन को बच्चे भी देखते हैं, हम लोग भी देखते हैं, और चूँकि पर्यावरण हमारे आसपास में घटने वाली घटनाओं और उससे संबंधित सभी तथ्यों को पढ़ना होता है, जानकारी रखना होता है, उससे संबंधित एक क्वेश्चन है कि भैंस की पीठ पर अक्सर बगुला, इग्रेट एक पक्षी है, सभी जानते हैं, बैठा दिखाई देता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बगुला भैंस की पीठ पर परजीवी कीट खाता है। हाँ, बगुला परजीवी कीट को खाता है। भैंस पर जब बैठता है बगुला तो आप देखते होंगे कि वे कुछ न कुछ ढूंढते रहता है। दूसरा, घास में पाए जाने वाले कीट खाता है। अगर घास में पाए जाने वाले कीट खाता तो बगुला को भैंस के ऊपर बैठने की ज़रूरत क्या थी, वो ज़मीन पे बैठता। तीसरा, भैंस के पीठ पर बैठकर गाना पसंद करता है। नहीं, ये तो बिल्कुल ही नहीं है। उड़ने के बाद थोड़ा आराम करता है। आराम करने के लिए पेड़ पौधे होते हैं पक्षियों के, जानवरों के शरीर पे बैठकर कोई भी पक्षी आराम नहीं करता। वे अपने भोजन या कोई आवश्यक चीज़ों को प्राप्त करने के लिए ही जानवरों के पास आते हैं। तो इसका सही आंसर भैंस के पीठ पर परजीवी कीट को खाता है, सही आंसर होगा। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों, पर्यावरण के क्वेश्चन को पढ़ना, समझना और उससे निगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट्स को ढूंढना बहुत महत्वपूर्ण है। जल्दीबाजी में क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, इसलिए क्वेश्चन को समझना है, एक बार दो बार पढ़कर ही आंसर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में रेलवे टिकट का एक नमूना दिखाना। पर्यावरण में आप जब क्लास फोर्थ में पढ़ाएँगे एनसीईआरटी में, तो रेलवे टिकट के बारे में बच्चों को पढ़ाना है, उस टिकट के नमूना को दिखाना है। पहला ऑप्शन, निष्कर्ष पर पहुँचने की बच्चों की कुशलता का विकास करता है। दूसरा, बच्चों को वास्तविक जानकारी से अंतःक्रिया करने का अवसर देता है। तीसरा, बच्चों को रेल के किराए के बारे में बताता है। बच्चे हैं तो उनको किराए से कोई संबंध नहीं रहना चाहिए। और तीसरा है, टिकट में प्रयुक्त विभिन्न ज्ञान उपलब्ध कराता है। तो ये अभी चूँकि बच्चों की बात हो रही है <clears throat> तो बच्चों के लिए इसमें जो सबसे उचित उत्तर होगा वो होगा कि बच्चों को वास्तविक जानकारी से अंतःक्रिया कराने का अवसर देता है। अवसर शब्द हमेशा KVS और सीटेट के प्रश्नों के लिए बहुत महत्वपूर्ण बन जाता है, इसलिए उसका आंसर होगा दो। दो नंबर आंसर इसके सटीक होंगे। अब हम अगले प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न में कुछ समस्या है, हम इसके, इसको बाद में देखते हैं। फिर हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू पे। दत्त कार्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? होमवर्क इसको इंग्लिश में बोलते हैं कि संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। दत्त कार्य बच्चों को सूचना खोजने, अपने विचारों का निर्माण करने और उन्हें उच्चारित करने का अवसर प्रदान करता है। दत्त कार्य अभिभावकों, भाइयों या बहनों द्वारा अपनी क्षमता के अनुसार किया जाता है। प्रतिदिन विविधता और अभ्यास कराने के लिए कक्षा कार्य और फिर गृह कार्य के रूप में दत्त कार्य देने की आवश्यकता है। दत्त कार्य आकलन का एकमात्र तरीका है। एकमात्र तरीका है, ये तो ऐसे ही गलत हो गया। तो सबसे इसमें जो उचित आंसर होगा, दत्त कार्य बच्चों को सूचना खोजने को, चूँकि बच्चा यहाँ सूचना खोज रहा है, अपने विचार का निर्माण कर रहा है और उसे उच्चारित करता है और इन सब के साथ उसको अवसर प्राप्त होता है, इसलिए ये आंसर सही होगा और 72 का क्वेश्चन नंबर 72 का फर्स्ट ऑप्शन सही होगा। दोस्तों, इस तरह से हम क्वेश्चन नंबर 73 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 73 इस प्रकार से है। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में सरल प्रयोग और निदर्शन किए जा सकते हैं। सरल प्रयोग और निदर्शन किए जा सकते हैं। पर्यावरण अध्ययन हमेशा सरल होना चाहिए और डूइंग बाय लर्निंग होनी चाहिए और हमारे आसपास के सोसाइटी, कल्चर, क्लाइमेट से मिला जुला होना चाहिए। ऑप्शन को देखते हैं। बच्चों द्वारा पूछे गए प्रश्नों पर आधारित विचारों पर चर्चा करने, अवलोकनों को दर्ज करने तथा उनका विश्लेषण करने के लिए, कक्षा में अनुशासन को सुनिश्चित करने हेतु बच्चों को नियंत्रित करने के लिए, बच्चों को स्वयं सीखने के योग्य बनाने और अवलोकन कौशलों को पैना करने के लिए। हाँ, बच्चे स्वयं सीखते हैं उनको और स्वयं सीखना सबसे इसमें पॉजिटिव है, इसलिए इसका आंसर क्वेश्चन नंबर 73 का थ्री ऑप्शन सबसे सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 74, दुर्गा एक गांव में रहती है। दुर्गा एक गांव में रहती है और लकड़ी या गोबर के उपले का ईंधन इस्तेमाल करते हुए चूल्हे पर खाना पकाती है। पिछले तीन महीनों से उसे तेज खांसी आ रही है। इसका कारण हो सकता है। इसका कारण हो सकता है तो ये क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए छोड़ता हूँ। प्रीवियस ईयर का ये क्वेश्चन है। अगर आप KVS और सीटेट के प्रीवियस ईयर 2011 का क्वेश्चन अगर देखेंगे तो शायद ये क्वेश्चन आपको मिलेगा। उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और आपकी कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है। और इन्हीं प्रश्नों के साथ आज का मैं सेशन एंड कर रहा हूँ। आपको यह सेशन कैसा लगा, कितना आपके लिए महत्वपूर्ण है, आप अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। और चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और अपने मित्रों के बीच शेयर करना है।
और साथ में अत्यधिक मेहनत करना है। इन्हीं शब्दों के साथ आज का सेशन से लेता हूँ विदा। जय हिंद।